नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि सरकारी कर्मचारियों पर होगी लक्ष्मी की बरसात। न्यूनतम वेतन बढ़ाने के अलावा मोदी सरकार देगी 18 महीने के एरियर के साथ डीए। तो हर कर्मचारी जाने पूरी डिटेल। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार आने वाले दिनों में केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी दे सकती है। मोदी सरकार केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी का ऐलान कर सकती है, जिसके चलते केंद्रीय कर्मचारियों की मिनिमम बेसिक वेतन में बढ़ोतरी हो जाएगी। आपको बता दें कि केंद्रीय कर्मचारियों के यूनियन लगातार केंद्र सरकार के न्यूनतम वेतन बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। इन यूनियनों की मांग है कि न्यूनतम वेतन को अठारह हजार रुपये से बढ़ाकर छब्बीस हजार रुपये कर दिया जाए और फिटमेंट फैक्टर को दो दशमलव पाँच सात प्रतिशत से बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ प्रतिशत किया जाए। तो दोस्तों, माना जा रहा है कि सरकार 18 महीने से बकाया कर्मचारियों के महंगाई भत्ते को लेकर जल्द ही फैसला कर सकती है। तो कर्मचारियों के यूनियनों की मांग के चलते सरकार केंद्रीय कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी आएगी, जिसके चलते न्यूनतम बेसिक वेतन छब्बीस हजार रुपये तक बढ़ जाएगा। केंद्र और केंद्र केंद्रीय कर्मचारियों को लेकर फिटमेंट फैक्टर बढ़ाती है तो केंद्रीय कर्मचारियों के वेतन में बड़ी बढ़ोतरी होगी, जिसके साथ न्यूनतम वेतन भी बढ़ जाएगा। न्यूनतम सीमा वेतन की छब्बीस हजार रुपये होगी, मतलब सीधे तौर पर उनकी सैलरी में आठ हजार रुपये का इजाफा होगा। साथ ही इस पर मिलने वाले डीए में भी इजाफा हो जाएगा। अगर किसी केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हजार रुपये है तो भत्तों को छोड़कर उसकी सैलरी में छियालीस हजार दो सौ साठ रुपये का फायदा होगा। अगर उसकी उसे तीन दशमलव छः आठ मान लिया जाए तो सैलरी में पचानवे हजार छः सौ अस्सी रुपये का फायदा होगा। कर्मचारी को इससे बम्पर इजाफा देखने को मिलेगा। मतलब कुल मिलाकर कर्मचारियों की सैलरी में उनचास हजार चार सौ बीस रुपये का इजाफा होगा। और ये कैलकुलेशन न्यूनतम बेसिक सैलरी पर किया गया है। अधिकतम सैलरी वालों को और भी ज़्यादा लाभ होगा। दोस्तों, फिटमेंट फैक्टर केंद्र सरकार के सभी कर्मचारी का बेसिक वेतन तय करने का फॉर्मूला है। 7thpaycommission के सिफारिश पर इसे लागू किया गया है, जिससे कर्मचारियों की सैलरी खुद ब खुद बढ़ जाएगी। आपको बता दें कि सरकार के इस निर्णय से केंद्र के सैंतालीस दशमलव एक चार लाख कर्मचारी और अड़सठ दशमलव छह दो लाख पेंशन भोगियों को लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।